प्रिय दर्शकों, नमस्कार। आज मैं आपको कुंडली के द्वितीय भाव में बनी राशि और उसमें बने कुछ ग्रह अवस्था से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करने वाला हूँ, जो मैं आपको लग्न के आधार पर आपके दूसरे भाव की स्थिति बता रहा हूँ। उसमें ये दूसरी वीडियो है। इसके अंदर जो पहले मैं चार राशियों का प्रभाव बता चुका हूँ आपको, वृषभ, मिथुन, कर्क और सिंह, इन चार राशि का प्रभाव दूसरे भाव में कैसा होता है और उससे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण सूत्र मैंने आपको बताए थे। कुछ और भी महत्वपूर्ण जानकारी मैंने उससे जुड़ी आपको दी थी। वो वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर देख सकते हैं। आई बटन में लिंक मिल जाएंगे, आप उससे देख सकते हैं, जिससे आपको जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो प्राप्त हो जाए। इसके बाद अगर बात करें आज की इस वीडियो में, तो मैं आपको बता रहा हूं सबसे पहले कि कन्या राशि अगर कुंडली के दूसरे भाव में है तो ये कैसा प्रभाव देगा। अब ऐसे में ऐसे व्यक्ति के अंदर ये बात देखने को मिलती है कि ऐसा व्यक्ति अपने अनुशासन से अच्छा धन अर्जित कर पाता है। सिंह लग्न होने से एक नियम कायदे अनुशासन तो स्वभाव में होते ही है और धन भी कहीं ना कहीं अपने अनुशासन पूर्वक खर्च करने की एक प्रवृत्ति ऐसे व्यक्ति के अंदर होती है। धन को सही तरह से खर्च करना, सही चीजों में लगाना ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में रहता है। ये जरूर है कि ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में अधिक भी खर्च कर देता है, लेकिन दूसरों के लिए, स्वयं पर तो कई बार बहुत कम खर्च करता है, लेकिन आकस्मिक रूप से एकाएक ही कई बार बड़ी मात्रा में खर्च कर देता है। लेकिन स्थिर राशि का प्रभाव लग्न पर बनने से व्यक्ति धन बचाना जानता है। दूसरे भाव में कन्या राशि होने से धन को लेकर के मैनेजमेंट ऐसे व्यक्ति की अच्छी रहती है और ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में अच्छा धन अर्जित भी करता है। साथ ही साथ ये बात भी देखने को मिली कि ऐसे व्यक्ति के घर परिवार में अच्छे गणितज्ञ रहे या फिर अच्छे मतलब अच्छे धार्मिक कर्म करने वाले रहे, अकाउंटिंग आदि से जुड़े कोई कार्य करते हो, रिसर्च वर्क करते हो, ऐसे लोग कहीं ना कहीं घर परिवार में देखने को मिलते हैं। यानी ज्ञानी जन अच्छे परिवार में रहते हैं, उनसे ज्ञान अच्छा प्राप्त होता है। और ये बात भी देखने को मिले कि कन्या राशि और दूसरे भाव में होने से व्यक्ति को वाणी किस प्रकार से उपयोग में लाई जानी चाहिए, उसका एक विशेष गुण घर परिवार से सीखने को मिल जाता है। इसीलिए व्यक्ति बचपन से ही अच्छी वाणी को बोलने वाला हो जाता है, सभी को प्रभावित कर दे ऐसी वाणी बोलने वाला बन जाता है। इसके अलावा आप ये देख पाएंगे कि अगर तुला राशि कुंडली के दूसरे भाव में है तो ऐसा व्यक्ति धन को लेकर के बहुत ज्यादा आसक्त होता है। धन कमाना ही ऐसे व्यक्ति के जीवन का सबसे परम लक्ष्य हो जाता है कई बार तो, मतलब अपने प्रत्येक कार्य से ऐसा व्यक्ति अधिक से अधिक धन कमाना चाहता है। मैनेजमेंट क्षमता अच्छी होती है तो धन को कमाना, बचाना और अपने सुखों में लगाना ऐसे व्यक्ति के स्वभाव बन जाता है। भूमि, भवन, वाहन पर भी खर्च करता है और अन्य चीजों पर भी ऐसे व्यक्ति का खर्च बढ़ा चढ़ा रहता है, किंतु अपने जीवन में अधिक से अधिक धन कमाने की जो चाहत है ऐसे व्यक्ति के अंदर अवश्य से देखने को मिलती है।
ऐसे व्यक्ति के घर में महिलाओं की संख्या कई बार अधिक होती है या जहाँ कार्य करे वहाँ भी स्त्री वर्ग, महिला वर्ग की संख्या ज़्यादा होती है। कन्या का प्रभाव होने से ऐसा व्यक्ति ये बात देखने को मिली कि अपने से विपरीत लिंग जो होते हैं उनसे अच्छा धन कमा पाता है या उनके साथ जुड़ करके ऐसे व्यक्ति को लाभ बहुत अच्छा होता है। घर परिवार में भी स्त्री वर्ग का सम्मान करने पर ऐसे व्यक्ति को धन की कभी कमी नहीं होती। और कुंडली के दूसरे भाव में तुला राशि होने पर यह भी देखने को मिला कि ऐसे घर घर परिवार से ही व्यक्ति को हर परिस्थिति को मैनेज करने का गुण बहुत अच्छा आता है। घर परिवार से ही बचपन से ही ऐसे गुण मिलते हैं कि हर परिस्थिति में अपने आप को ढाल लेना, परिस्थिति के अनुसार ढल जाना, परिस्थिति को सही बनाने का प्रयास करना ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में देखने को मिलता है। इसके अलावा आप ये बोल सकते हैं कि कुंडली के दूसरे भाव में तुला राशि हो तो धन के लिए अच्छा रहता है। शुक्र आदि की स्थिति बलवान हुई तो ऐसा व्यक्ति अपार धन भी अर्जित कर पाता है। इसके अलावा यहाँ पर तुला लग्न अगर बना हो, यानी वृश्चिक राशि कुंडली के बारहवें भाव में हो, तो ऐसे व्यक्ति को धन संचित करने के लिए चिंता करनी पड़ती है। धन अधिक से अधिक कमाना चाहता है किंतु धन बचा नहीं पाता। अपने सुखों पर बोलिए या फिर दिखावटी गुण पर बोलिए, धन इतनी मात्रा में खर्च करता है कि कर्जा ही बना रहता है ऐसे व्यक्ति के ऊपर, और धन को लेकर के फिर चिंता ऐसे व्यक्ति को बनी रहती है। अच्छी स्थिति में जॉब या कार्य होने के बाद भी धन का मैनेजमेंट कई बार बिगड़ जाता है ऐसे व्यक्ति का। और वृश्चिक राशि है तो ये काल पुरुष की आठवें भाव की राशि है, इसीलिए दूसरे भाव में इसका बनना थोड़ा कमजोर कहा जाएगा। व्यक्ति को धन को लेकर के ये चिंतित करने वाला प्रभाव देने का काम करेगा। ऐसे व्यक्ति का धन कई बार व्यर्थ की चीजों में नुकसान में भी चला जाता है। किसी अन्य को दे दिया तो वहां भी पैसे फंसते हुए देखे गए हैं। बाकी ये जरूर रहता है कि देखो व्यक्ति आकस्मिक धन लाभ जरूर कमाता है। अपने जीवन काल में ऐसे व्यक्ति के मन में भी रहता है कि अधिक से अधिक धन कमाया जाए, तो आकस्मिक धन लाभ वाले क्षेत्र, वो शेयर मार्केट हो, लॉटरी सट्टा, जुआ, अन्य क्षेत्र हो, ऐसा व्यक्ति वहां से धन के लिए प्रयास करता है और कई बार देखने को मिला कि धन की प्राप्ति भी होती है। अब जहां से प्राप्त किया वहीं नुकसान भी जाता है, लेकिन प्राप्ति अवश्य कर पाता है, ये बात जरूर देखने को मिली। और दूसरे भाव में तुला यहाँ पर वृश्चिक राशि है, मंगल का प्रभाव अगर अच्छा हो जाए, लाभ भाव से संबंध बन जाए, अष्टम से संबंध बन जाए मंगल का, तो ये धन तो आकस्मिक रूप से बड़ी मात्रा में देने का काम कर देता है। तो ये एक बात कहीं ना कहीं इस योग में अच्छी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर दूसरे भाव में धनु राशि बनी हुई है तो धनु राशि बनी होने पर ऐसा व्यक्ति अधिक से अधिक धन बचाना चाहता है। खुद के ऊपर तो खर्च नहीं करेगा, लेकिन घर परिवार पर, अन्य की सहायता में, परोपकार पर ऐसा व्यक्ति खर्च अधिक करेगा। यात्राओं पर ऐसे व्यक्ति का खर्च अधिक होता है। ऐसे व्यक्ति का जो खर्च है कहीं ना कहीं कुटुंबी जनों के कार्यों पर या धार्मिक कार्यों पर अधिक खर्च होता है। ऐसा व्यक्ति सबके लिए करना चाहता है। और प्राय ये देखने को मिला कि अपने जीवन काल में अधिक से अधिक धन कमाना भी चाहता है और अधिक से अधिक धन ऐसा व्यक्ति बचाना भी चाहता है। ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में ये बात देखने को मिलती है। कुंडली के दूसरे भाव में यहाँ पर अगर मैं धनु राशि का प्रभाव कहूँ तो इसको मैं अच्छा कहूँगा। घर परिवार में धर्म कर्म को करने वाले लोग होते हैं।
पांडित्य कर्म, धार्मिक कर्म करने वाले लोग ऐसे व्यक्ति के घर परिवार में होते हैं। और वहीं से ऐसे व्यक्ति को अच्छे कार्य करने की सीख भी मिलती है, वहीं से अच्छा जो एक मैं कहूँ कि आचरण करना, अच्छे गुण ऐसे व्यक्ति के अंदर विकसित हो जाते हैं, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर दूसरे भाव में धनु राशि के प्रभाव से ही देखने को मिलता है। निश्चित ही घर परिवार में जहाँ जन्म होता है, भले धार्मिकता के गुण रहते हैं, लेकिन घर परिवार की स्थिति इतनी अच्छी नहीं रहती, वो सामान्य ही स्थिति रहती है। लेकिन ऐसा व्यक्ति अपने दम पर, अपनी मजबूती से अन्य के लिए फिर अच्छा करता भी है, स्वयं की मेहनत से फिर अच्छा धन अर्जित भी कर लेता है। चिंता भले अधिक रहे, चिंता करना, संघर्ष करना ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में रहता भी है, क्योंकि अष्टम भाव की राशि है तो उसका व्यक्तित्व जुड़ा रहता है। गहराई तक सीखना, गहराई तक खोजना, किसी बात को भी, छोटी से छोटी बात को गहराई तक सोचना, उसके विचार करना, अच्छा बुरा दोनों पक्ष समझना ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में हो जाता है। इसके कारण मानसिक चिंता रहती है, लेकिन ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं अधिक विचार करने वाला अवश्य से रहता है। इसके बाद अगर बात करें धनु राशि की, तो धनु राशि अगर लग्न में है और आपके मकर राशि कुंडली के बारहवें भाव में है, तो मकर राशि होने से ये कहा जाएगा कि ऐसे व्यक्ति को धन को लेकर के चिंता ज़्यादा रहती है, धन बचाने के लिए मेहनत ज़्यादा करना पड़ती है ऐसे व्यक्ति को। हालाँकि कई बार देखने को मिला कि घर परिवार में कर्मठ लोग रहने के कारण, अच्छे थोड़े नाम सम्मान वाले लो, लोग रहने के कारण, या मतलब जो जहाँ जन्म होता है वहाँ सब जो रहते हैं, माता पिता या अन्य बड़े जो बोलेंगे वो अच्छे प्रतिष्ठित रहते हैं, इसलिए उनके पास धन की स्थिति अच्छी होती है। जन्मजात व्यक्ति को धन की प्राप्ति अच्छी हो जाती है। जहाँ दूसरे भाव में चर राशि बनने पर यही अच्छी बात होती है कि बचपन से ही व्यक्ति को जो सुख चाहिए होता है उसके लिए घर परिवार में स्थिति होती है, लेकिन फिर भी ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने दम पर धन अर्जित करना चाहता है, किसी दूसरे का ना उपकार लेना चाहता है और ना ही किसी अन्य के धन के भरोसे बैठता है। तो ये बात यहाँ अच्छी देखने को मिलती है। दूसरे भाव में मकर राशि होने से घर परिवार का मान सम्मान तो अच्छा होता ही है, व्यक्ति अपनी कला कौशल से, अपने ज्ञान से, अपनी बुद्धिमत्ता से भी अच्छा धन अर्जित करता है और अपनी एक अलग पहचान, अपने घर परिवार से अलग पहचान अपने निर्मित करता है, स्वयं के काम पर आगे बढ़ के निर्मित करता है। तो ये बात यहाँ अच्छी देखने को मिली। व्यक्ति के अंदर परोपकारी का गुण है, दूसरों की सहायता करने का गुण है, धन बचाने के लिए मेहनत करने का भी स्वभाव होता है। कई बार स्वयं की लापरवाही में, कई बार जल्दीबाजी में ऐसा व्यक्ति धन का नुकसान भी करवा बैठता है। किसी को पैसा दे दिया तो ऐसा व्यक्ति वापस मांग नहीं पाता, तो उससे ऐसे व्यक्ति को बचना चाहिए, क्योंकि पैसे दे देगा तो पैसे डूब जाएँगे, तो उससे बचना चाहिए। इसके अलावा आप देख पाएँगे कि ऐसे व्यक्ति के अंदर जो अलग-अलग क्वालिटियाँ होती है, अलग-अलग अच्छे गुण होते हैं, उससे ऐसा व्यक्ति अच्छा धन भी अर्जित कर पाता है और जीवन में एक सुखी जीवन व्यतीत कर पाता है। तो ये अच्छी बात है। कुंभ राशि दूसरे भाव में बनी हुई हो तो भी ऐसा व्यक्ति अच्छी मात्रा में धन अर्जित करने का सोचता है, भविष्य के लिए धन अर्जित करने का सोचता है और अच्छी मात्रा में धन अर्जित कर भी लेता है। दूसरे भाव में शनि की राशि होने पर ऐसा व्यक्ति दूर की बातें सोचने के स्वभाव वाला हो जाता है। घर परिवार में दार्शनिक, फिलोसोफर या अच्छे मतलब गहराई तक किसी बात को अध्ययन करने वाले, गहन मनन करने वाले लोग अधिक देखने को मिलते हैं। और इंजीनियर हो, मार्केटिंग से जुड़ा कोई काम करने वाले हो, ऑनलाइन कोई वर्क करने वाले हो, ऐसे कहीं ना कहीं घर परिवार में अधिक देखने को मिलते हैं। स्वयं के काम करने वाले की स्थिति भी अच्छी होती है घर परिवार में, लेकिन ईमानदारी से और हार्ड वर्किंग नेचर घर परिवार के सब अन्य लोगों में रहता है और वही गुण ऐसे व्यक्ति को प्राप्त होते हैं। तो इसीलिए ऐसा व्यक्ति बचपन से ही मेहनती रहता है, अपना चुपचाप काम करते रहता है, ना किसी से लेना ना किसी से देना, ऐसे स्वभाव का ऐसा व्यक्ति बन जाता है और अपनी मेहनत से, अपने लगन से अच्छा धन भी ऐसा व्यक्ति अर्जित कर पाता है। भले ऐसे व्यक्ति के मन में संतुष्टि नहीं रहती, लेकिन फिर भी अपने जीवन में अपनी मेहनत से अच्छा धन अर्जित करता है। शुरुआती जीवन में कभी सफलता नहीं मिलती, बहुत देर से प्रयास अधिक करने के बाद सफलता मिल पाती है। विवाह के बाद तरक्की बढ़ती है, वहीं से ग्रोथ ऐसा व्यक्ति करते जाता है। और यह है कि धन को लेकर के उतार चढ़ाव रहता है जीवन में, लेकिन अगर शनि की स्थिति बलवान हो तो ऐसा व्यक्ति सुखी होता है, संपन्न जीवन व्यतीत करता है और आगे का जीवन भी फिर एक आलीशान जीवन अच्छा व्यतीत कर पाता है। लेकिन अगर शनि कमजोर हुए तो वैराग्य का गुण बढ़ जाएगा और फिर कहीं ना कहीं अकेला ऐसा व्यक्ति रहे, उदास रहे, निराश सा रहे, वो बातें बढ़ जाएंगी और धन की स्थिति भी फिर व्यक्ति की खराब हो जाएंगी। इसलिए व्यक्ति को सकारात्मक रहना चाहिए। इस लग्न में व्यक्ति सकारात्मक रहे तो सफलता बहुत अच्छी प्राप्त कर सकता है। इसके अलावा अगर दूसरे भाव में मीन राशि हो और तो मीन राशि होने पर भी वही बात है कि ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं कल्पना अधिक करेगा, चिंता अधिक करेगा, उसके कारण धन जितनी मात्रा में बचना चाहिए वो बचा नहीं पाएगा, खर्च की मात्रा अधिक बनी रहेगी ऐसे व्यक्ति के साथ में। यहाँ ये भी देखने को मिलेगा कि ये जो दूसरे भाव में मीन राशि का प्रभाव है, इसके कारण घर परिवार में धार्मिक लोग, अच्छे कार्य करने वाले, गहराई तक किसी चीज़ को सोचने वाले, विदेश में रहने वाले लोग रहे, पांडित्य कर्म करने वाले लोग रहे, ज्योतिष आदि से जुड़े लोग रहे, ये बात आपको देखने को मिल जाएंगी। दूसरे भाव में मीन राशि होने से ऐसा व्यक्ति एक मात्रा में धन बचा नहीं पाता, उतार चढ़ाव का प्रभाव रहता है। किंतु ये बात है कि गुरु की स्थिति कुंडली में बलवान हो गई तो ऐसे व्यक्ति को आजीवन कभी भी धन की कमी नहीं होती। ऐसा व्यक्ति जितने अच्छे कार्य करे, धार्मिक कार्य में जितना जुड़ा रहे, उतनी अधिक सफलता प्राप्त कर पाता है। परोपकार करे, दूसरों की सेवा करे तो ऐसे व्यक्ति को धन मिलता है। अगर यही व्यक्ति नशा करने लग जाए, बुरी संगति में लग जाए, बुरी आदत ऐसे व्यक्ति को लग जाए, तो फिर कहीं ना कहीं जीवन फिर खराब हो जाता है। धन भी नहीं आता, नुकसान भी होता है और परेशानी का सामना करना पड़ता है वो अलग। इसीलिए ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि अपने जीवन काल में अच्छे अपने कर्म रखे, अच्छे धन से मतलब अच्छे मार्ग से धन कमाने का प्रयास करे तो अच्छा रहता है ऐसे व्यक्ति के लिए। दूसरे भाव में मीन होने पर मिला जुला परिणाम कह सकते हैं। अगर गुरु की स्थिति अच्छी हो तो अच्छा, गुरु खराब है तो फिर खराब परिणाम ज्यादा देखने को मिलता है। बड़े भाई से, बड़े लोगों से संबंध अच्छे रखने से ही प्रभाव अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा अगर आपकी कुंडली के दूसरे भाव में मेष राशि बनती है, ये अंतिम राशि है, मेष राशि बनने पर ऐसे व्यक्ति को कई बार देखने को मिला कि ऐसा व्यक्ति भी धन बचाने के विषय में नहीं सोचता, अन्य के ऊपर खर्च करने का स्वभाव रहता है। खुद के ऊपर तो यहाँ भी खर्च करने की प्रवृत्ति नहीं बनती, खुद के लिए तो कुछ खरीदने में भी ऐसा व्यक्ति संकोच करे या कंजूस बन जाए वहां तो, लेकिन अन्य के लिए बात आएंगी तो ऐसा व्यक्ति पीछे नहीं हटेगा। यहाँ पर यह बात भी आती है कि अपने ऊपर जब खर्च करने की बात आती है तो व्यक्ति कई बार अन्य को आगे कर देता है और उनको बोलता है कि आप मेरे लिए लीजिए, भले पैसे खुद ही देगा लेकिन अन्य को बोल करके सीधे सीधे आगे खुद के लिए आगे नहीं बढ़ता है। कई बार अन्य के लिए सीधे खुद के लिए खुद से आगे बढ़ जाएगा, लेकिन अब जब खुद के लिए लेना हो तो किसी और को आगे कर देगा और फिर वो आगे बढ़ेगा। दूसरे भाव में अगर आपके मेष राशि बनती है तो ये व्यक्ति की वाणी को उग्र करता है, गुस्से में कई बार कुछ बोल देना या मुंह पर बोल देने का व्यक्ति का स्वभाव अधिक होता है। ऐसे व्यक्ति को कोशिश करना चाहिए सात्विक भोजन करे। सात्विक भोजन ऐसे व्यक्ति के स्वभाव को भी अच्छा रखता है, मन को भी स्थिर करता है और जीवन में सफलता भी देने का काम करता है। तीखा भोजन अधिक करना या मांसाहार मद्यपान का सेवन करना ऐसे व्यक्ति को खराब असर देगा, धन बचेगा भी नहीं और नुकसान ही ऐसे व्यक्ति को होता रहेगा। क्योंकि चर राशि बनी है, चर राशि का प्रभाव चलायमान होता है तो धन भी चलता रहेगा ऐसे में और बच नहीं पाएगा। तो इसीलिए ऐसे व्यक्ति को कोशिश करना चाहिए कि धन को एक जगह इन्वेस्ट करने की जगह, एक जगह रखने की जगह अलग अलग दो तीन अकाउंट बना दिए, वहां पर रखना चालू कर दे तो अच्छा परिणाम अवश्य से मिल जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके सेविंग करना प्रारंभ करें तो ऐसे व्यक्ति के पास धन बचना प्रारंभ हो जाएगा। क्योंकि मेष राशि दूसरे में है तो धन को लेकर के चिंता सदैव बनी रहेगी और धन को लेकर के संतुष्टि भी प्राप्त नहीं होगी। इसीलिए ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि एक सही तरीके से मैनेजमेंट करते हुए धन को थोड़ा अपने पास संचित करने का प्रयास करे, व्यर्थ की चिंता से बचे तो ऐसा व्यक्ति अवश्य से अच्छा धन भी अर्जित कर सकता है और जीवन में अच्छा सफल भी हो सकता है। तो इसीलिए दूसरे भाव में जो राशि बन रही है ये आपके धन की स्थिति को प्रमुखता से बताती है। आप भी ये देखिए कि कुंडली के दूसरे भाव में कौन सी राशि बनी है, इसके प्रभाव को मिलाइए और ग्रह की स्थिति को भी देखिए, वहां कौन से ग्रह है, उस भाव का स्वामी कहाँ पर बैठा है, क्या स्थिति में है, उसके अनुसार अपने कार्य को जोड़िए, आप अवश्य से अच्छा धन भी अर्जित कर पाएंगे। इससे जुड़ी पूर्व की वीडियो में दे चुका हूं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आई बटन में मिलेंगी, उनको भी देख लीजिए, आपको सटीक जानकारी प्राप्त होगी और आप एक सही निर्णय पर पहुंच पाएंगे कि क्या आपके लिए अच्छा रहेगा। धन के लिए उपाय मैं पूर्व में बता चुका हूं, आपको आगे भी बताए जाएंगे, उनको देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।